दोस्तों आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ hardy fish के बारे में। आपको ऐसे में कुछ चार hardy fish बताने वाला हूँ जो आपके टैंक में आप आराम से रख सकते हो अगर आप अपनी aquarium fish की hobby है उसको शुरुआत करने को जा रहे हो तो। hardy fish मतलब क्या रहता है कि hardy fish मतलब वाटर condition अगर आपके टैंक में ख़राब हो गया तो उसमें वो सर्वाइव कर सकती है। आपको पता है कि कुछ ऐसे fish रहते हैं उनको स्पेसिफिक वाटर condition रखता है। वाटर condition में आपका अमोनिया का लेवल आ गया, बाद में वाटर टेम्परेचर उसमें आ गया, वाटर का हार्डनेस उसमें आ गया। तो बहुत सारे जो aquarium fish रहते हैं उनको परफेक्ट वाटर condition चाहिए रहता है। अगर वाटर condition थोड़ा भी चेंजेस हुआ तो उनको डिजीज़ होता है और वो aquarium fish वो मर जाती है। hardy fish उनको ही बोला जाता है जो कि वाटर condition है उसमें अगर चेंजेस भी हुए तो भी वो खुद को एडेप्ट कर लेती है उस नए condition में, वो खुद को ज़िंदा है वो उस वाटर में रखती है। और ये सारे aquarium fish रहते हैं वो रहते हैं begginers fish के लिए, मतलब hobby की शुरुआत करने को जा रहे हो आप, अगर कुछ आप hardy fish देख रहे हो तो इनके साथ आप जा सकते हो। दोस्तों यहाँ पे मैं यहाँ से वीडियो हम लोग शुरू करते हैं, बट वीडियो शुरू होने से पहले मैं आपको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप इस चैनल पर हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन का जो बेल आइकन रहता है उसको आप ऑन करो, क्योंकि ऐसे मैं नए नए वीडियोस लाते रहता हूँ आपके लिए, वो भी हिंदी में। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला जो aquarium fish है वो है gourami fish. आप सबको पता है कि gourami fish एक कितनी hardy fish है और मैंने बहुत सारे वीडियो में बताया है gourami fish के बारे में, बट एक स्पेसिफिक hardy fish का वीडियो तो इसमें मैं फिर से मैं बताता हूँ। gourami fish अलग अलग वाटर condition में रह सकती है। gourami fish है वो पाँच से छः इंचेस तक ग्रो होती है और अच्छा खासा इसका लाइफ स्पान है, मतलब आयु उम्र रहता है कुछ छः साल तक ये ज़िंदा रह सकती है। बहुत सारे मैंने aquarium देखे हैं उसमें पूरी तरह से वाटर मड़ी रहता तो भी gourami fish है वो अच्छे से खुद को एडेप्ट कर लेती थी और सर्वाइव कर लेती थी। तो एक hardy fish है और एक ओमनीवरस fish है, तो बहुत सारे फूड्स है आप इनको आप ट्राई कर सकते हो, वेजेस भी ट्राई कर सकते हो, बाद मीठी फूड भी आप ट्राई कर सकते हो, फ्लेक पैलेट फूड, आप कौन सा भी ड्राई फूड, बाद में लाइव फूड, कोई भी फूड आप ट्राई करो, सब फूड एक खा लेगी अच्छे से, खुद को सर्वाइव करेगी। तो hardy fish अगर आप ले रहे हो, आपके aquarium की शुरुआत कर रहे हो तो आप एक बार gourami fish को ट्राई कर सकते हो। gourami fish आपको बहुत सारी वेराइटीज़ है उसमें मिलेगी, बट मैं स्पेसिफिक जो gourami fish है वो आपको मैं रिकमेंड करूँगा gold gourami, opaline gourami, three spot gourami.
तीनों जो gourami fish है उनमें से ही ट्राई करना। बाकी सारी जो गुरामी है उनको वाटर condition अलग लगता है, उनको परफेक्ट वाटर condition लगता है, तो आपको भी प्रॉब्लम आ सकती है। तो तीन aquarium fish मैंने आपको बताया gourami fish में, आप ये ट्राई करो, हॉबी है fish कीपिंग वो भी एंजॉय करोगे, आपको बहुत सारी चीज़ें हैं वो पता चलेगी। तो आप gourami fish को ट्राई कर सकते हो। तो ये मेरा फर्स्ट fish था hardy fish में। सेकंड hardy fish है वो है Molly fish. Molly fish भी बहुत ही अच्छी fish है, बहुत ही कलरफुल fish है और बहुत सारे टाइप्स में आती है। ये भी एक ओमनीवरस fish है, तो आप इनको बहुत सारे फूड्स है वो ट्राई कर सकते हो। दूसरी जो बात है कि Molly fish इतने ज़्यादा साइज़ में ग्रो नहीं होती, तो आप कुछ अब डेढ़ फीट से लेके आप उनको और भी ज़्यादा जो aquarium साइज़ है उनमें आप ऐड कर सकते हो। एक एलिगेटर भी fish है कि aquarium को थोड़ा बहुत मेंटेन भी रख सकती है और एक चार से पाँच साल तक ज़िंदा रहने वाली aquarium fish है, तो लाइफ स्पैन भी इसका अच्छा है। बहुत सारे वाटर condition अगर ख़राब भी रहेगा तो भी आपके aquarium में रहेगी। Molly fish आप रखो, मैं भी, मेरे पास भी बहुत सारे Molly fish है, जैसे अगर मेरे ओल्ड सब्सक्राइबर रहेंगे तो आपको पता रहेगा Molly fish एक hardy fish है, आराम से रख सकते हो, किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं आएगी। सिर्फ आपको ये ध्यान में रखने का है, इनका time to time water change करने का है। आप वन वीक में तीस से चालीस परसेंट वाटर चेंज करो और वाटर जब भी आप चेंज करोगे तो आप ओल्ड वाला वाटर मतलब जो पुराना वाटर रहता है वो यूज़ करो, तो आपको Molly fish किसी प्रकार की दिक्कत नहीं देगी। तो Molly fish अगर आप अपने हॉबी की शुरुआत कर रहे हो या फिर कोई आप hardy fish देख रहे हो तो Molly fish आप रख सकते हो आपके टैंक में। बाद में जो थर्ड जो aquarium fish है वो tinfoil barb. Tinfoil barb एक अच्छी fish है, इनको ग्रुप में रहना अच्छा पसंद है। तो tinfoil barb आप जब भी खरीदोगे तो एक ध्यान में रखो, आपको तीन से चार क्वांटिटी आपको मिनिमम इनकी खरीदने की है, क्योंकि एक ग्रुप वाली fish है। tinfoil barb जो aquarium fish है आ, सबको सबको पता रहेगा या फिर नहीं पता रहेगा तो मैं बोल देता हूँ एक, एक फीट तक ग्रो होती है। तो हम लोग जब भी aquarium से ख़रीदते हैं तभी बहुत ही छोटे साइज़ में रहती है, बट उसके बाद ये रैपिडली ग्रो होती है और एक अच्छे खासे बिग साइज़ में ग्रो होती है। tinfoil barb को आप बहुत सारे फूड आप दे सकते हो, बट ये aquarium fish है ज़्यादातर जो खाना जो प्रिपेयर करते हैं वो वेजिटेबल जो फूड रहते हैं उसको खाना प्रिपेयर करते हैं। अगर आप वेजिटेरियन हो और आपको ऐसा लगता है कि मेरे पास जो aquarium fish है वो भी ऐसे कुछ कैटेगरी का हो, वेजिटेबल ही खाए, तो आप tinfoil barb को आप ऐड कर सकते हो, क्योंकि ये हार्बीवोरस aquarium fish है। हार्बीवोरस मतलब क्या रहते हैं कि इनको वेजिटेबल्स खाना अच्छा लगता है, वेजिटेबल्स रिलेटेड इनको फूड खाना अच्छा लगता है। आप एल्गी वेपर्स वगैरह भी देख सकते हो, आराम से खाएगी। बॉयल फूड सारे रहते हैं वो भी आप दे सकते हो, वो भी आराम से खाएगी। tinfoil barb एक अच्छा खासा पेट आपके टैंक में साबित हो सकता है, क्योंकि ये जो fish है ये बीस साल तक ज़िंदा रह सकता है।
तो आपके पास डॉग है तो उससे भी ज़्यादा साल तक ये ज़िंदा रह सकता है, तो ये आप ध्यान में रखना। तो आप जब भी tinfoil barb खरीदोगे तो एक काम करना कि आप है ना aquarium साइज़ है उसको डिसेंट में ख़रीदना, एक बड़े साइज़ का आप aquarium ख़रीदना कम से कम चार से पाँच फीट का हो, जो कि tinfoil barb है आपके aquarium में पूरी ज़िंदगी वो निकाले। क्या रहते हैं कि हम लोग इनको छोटे aquarium में रखते हैं और tinfoil barb इनकी एज तो बढ़ती है बट इनकी जो ओवरऑल साइज़ है वो नहीं बढ़ती है। तो इसके लिए मैं आपको मैं बताता हूँ कि tinfoil barb अगर आप ख़रीद रहे हो तो आप एक बड़े साइज़ का aquarium है इनको दे दो, जो कि अपनी जो ग्रोथ साइज़ है, अपनी जो ग्रोथ साइज़ है वो उसको पिक कर सके और अच्छे से वो आपके टैंक में ग्रो हो सके। बाद में जो fourth and last hardy fish है वो है iridescent shark. Iridescent shark बहुत ज़्यादा hardy fish है, चार फीट तक ग्रो होने वाली fish है। तो जब आप ये aquarium fish ले रहे हो तो एक पहले से एक बड़े टैंक का प्लानिंग करें। और अगर आप ऐसे fish सोच रहे हो कि वाटर condition सही से ना हो तो भी वो ज़िंदा रहे, तो iridescent shark बेशक आप खरीद सकते हो, किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं देगी। एक ओमनीवरस fish है, वेजिटेबल भी खा सकती है और मीठी फूड भी खा सकती है, तो किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं आएगी। दूसरी जो बात है वो है आप ध्यान में रखना, iridescent shark को हमेशा दो में ख़रीदना, दो पीस में ख़रीदना, क्योंकि है ना ये स्कूलिंग fish है, किसी किसी को पता नहीं ये चीज़ है कि स्कूलिंग fish है, इनको भी ग्रुप में अच्छा रहता है। मैं दो क्यों बोल रहा हूँ, आप तीन से चार फीट के टैंक में दो अच्छी एकदम सही से रहेगी। अगर आप बड़े, अगर बड़ा टैंक प्रेफर कर रहे हो तो आप पाँच से छः क्वांटिटी भी आप ऐड कर सकते हो, कोई भी किसी भी प्रकार की दिक्कत नहीं देगी। iridescent shark भी एक अच्छा खासा पेट साबित हो सकता है। ये भी iridescent shark ये जो fish है वो बीस साल तक ज़िंदा रहेगी, तो ये भी आप ध्यान में रखना। तो ऐसे जो aquarium fish रहते हैं ना जो ज़्यादा समय तक ज़िंदा रहने वाली aquarium fish है, तो पहले से इनको आप टैंक साइज दोगे वो प्रॉपर दे दो, जो कि वो पूरा लाइफ है वो उसमें आराम से गुजर सके। तो ये मेरा चौथा और लास्ट hardy aquarium fish था जो था iridescent shark. दोस्तों ये थे मेरे चार hardy aquarium fish है जो मैंने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन किया। आप चारों में से कोई भी aquarium fish आप खरीद सकते हो। मैंने सारे aquarium fish का आपको condition बताया है पहले से, तो उस condition के हिसाब से कोई भी aquarium fish है वो अपने टैंक में आप इंट्रोड्यूस कर सकते हो। तो दोस्तों अभी इस वीडियो को यहाँ पे मैं एंड करने को जा रहा हूँ। मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा रहेगा, हेल्पफुल लगा रहेगा। मिलते कुछ ऐसे इंटरेस्टिंग और अच्छे खासे टॉपिक के साथ, तब तक दोस्तों take care everyone and bye.